Welcome to long term shares. आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन है, यहाँ पे दबा दीजिए। आइए हम आज आगे की ओर बढ़ते हैं। जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उस कंपनी का नाम है infosys. infosys के बारे में हम उसकी वेबसाइट में थोड़ी सी जानकारी यहाँ पे लेंगे। About us, a global leader in next generation digital services and consulting. 45 countries where we have happy customers, 11.31 billion revenue, एक लाख अड़सठ हज़ार employees trained in design thinking, 60,000 employees trained in new technology areas. तो फ्रेंड्स, आज मैं infosys के बारे में एक ऐसी चीज़ बताऊंगा, मतलब थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में बताऊंगा। आपको बोनस के बारे में बताऊंगा, आपको डिविडेंड के बारे में बताऊंगा और उसके रिटर्न के बारे में बताऊंगा, और स्टॉक प्रीमियम तो आपको पता ही है। मुझे लगता है जो शेयर मार्केट थोड़ी सी भी जानकारी रखता है उसको infosys के बारे में पता बिल्कुल है। tcs जैसे दिग्गज कंपनियां, infosys जैसे दिग्गज कंपनियों के बारे में उनको ज़रूर पता रहता है। लार्ज कैप की कंपनियां हैं और ऐसी कंपनियों का रिव्यू देना भी बहुत ही थोड़ा सा असहज महसूस करता हूं, क्योंकि इतनी दिग्गज कंपनियां हैं तो मैं तो बहुत ही छोटा हूं इनके सामने रिव्यू देने में भी। मुझे कई महीने लग जाएंगे इनके व्यापार के बारे में जानने में, इनके बहुत सारी चीज़ें जानने में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम infosys लिमिटेड फर्स्ट अप्रैल 2019, 2019, B S E पे इसका जो चार बज चुके हैं, जो क्लोजिंग प्राइस है इसका सात सौ पचपन रुपये पैंसठ पैसे पे तेरह रुपये पैंतीस पैसे की अपसाइड थी और 52 वीक लो था, इसने बनाया था पाँच सौ इक्यावन रुपया और हाई था सात सौ बहत्तर रुपये। आज हाई तोड़ दिया शायद। और देखिए सेंटीमीटर में लोग 75% कह रहे हैं कि ख़रीद लीजिए, ख़रीद लीजिए। यहाँ पे देखिए तीन लाख तीस हज़ार एक सौ अड़तीस करोड़ की कंपनी है, लार्ज कैप की कंपनी है। चौंतीस रुपये अड़तीस पैसे इसका अर्निंग पर शेयर है। P twenty one point nine eight है, इंडस्ट्री पी है twenty three point eight nine की। डिविडेंड आठ सत्तर परसेंट का, मतलब डिविडेंड यील्ड अगर निकाला जाए तो five point seven six percent का। फेस वैल्यू है पाँच की, डिलीवरेबल है सिक्सटी सिक्स परसेंट की, ज़बरदस्त प्राइस टू बुक है फाइव पॉइंट एट की। और चलिए मैं आपको आज एक चीज़ और दिखाता हूँ कि ऐसी कंपनियों का जो कर्जा होता है, जो डेट होता है, पहले हम देखते हैं कि ऐसी बड़ी कंपनियों क्या क्या इनके पास भी कर्जा है। देखिए टोटल डेट ज़ीरो ज़ीरो, इतना कमाती हैं कि इनको दूसरे से कर्जा लेने की क्या ज़रूरत है, इनके पास खुद इतना पैसा आता है। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे कुछ बताना चाहूँगा आपको। मैंने पाँच सालों का यहाँ पे चार्ट खोल रखा है, it's a basic chart. और यहाँ पे देखिए तीन जून 2014 को जो इसका भाव था तीन सौ इकसठ रुपये, और तो मान लीजिए आपने तीन जून को 2014 को 100 शेयर लिए होते तीन सौ इकसठ के भाव पे, तो आपको पे करना पड़ता छत्तीस हज़ार सौ रुपये, राइट। अब जब आपके पास सौ शेयर हो गए तो आप देखिए डिविडेंड लिया, इसको आपके खाते में चला गया, कोई बात नहीं, आपने खर्चा कर दिया या फिर आपने री इन्वेस्ट किया, डजेंट मैटर, जो आपकी मर्ज़ी वो करिएगा। देखिए बोनस यहाँ पे दिया तो आपके जो सौ शेयर थे वो दो गए यहाँ पे दो सौ। फिर कुछ दिन बाद यहाँ पे दिया एक पे एक रेशियो का बोनस, बोनस यहाँ पे दिया था देखिए 2014 में 2 दिसंबर को, और यहाँ पे दिया 2015 में 15 जून को एक पे एक पे एक। तो यहाँ पे आपके पास 200 हो गए थे, यहाँ पे हो गए 400, और फिर डिविडेंड भी देता गया तो चार, फिर यहाँ पे बोनस दिया इसने 2018 को सितंबर 4 को एक पे एक, तो आपके 400 शेयर हो गए यहाँ पे 800 शेयर्स। तो 800 शेयर्स का जो आज का जो भाव है, आज का जो भाव है 755 रुपया, उससे अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो छः लाख चार हज़ार रुपये आज अगर हम बेचें अपने 800 शेयर, तो हमने इन्वेस्ट किया था छत्तीस हज़ार एक सौ आज से पाँच साल पहले, और आज उसकी कीमत हो गई है छः लाख चार हज़ार रुपये। बोनस की वजह से बोनस इतनी बार मल्टीप्लाई हो चुका है, Long Term Shares की यही कीमत है। प्लस देखिए डिविडेंड हर साल देती है, ज़बरदस्त भर भर के डिविडेंड दिया है, वो डिविडेंड तो कितने लाख हो गए होंगे वो तो आपको जोड़ना पड़ेगा। तो चलिए मैं ये डिविडेंड भी दिखाई देता हूँ। ये देखिए डिविडेंड भर भर के दिया है, भर भर के दिया है हर साल में। कभी यहाँ पे 2017 में दो बार दिया है इंटरम और फाइनल, और 2018 में तीन दफ़ा दिया है। तो अगर हम देखते हैं कि मान लीजिए 2018 के हम देखते हैं दस रुपये, बीस, तीस रुपये हो गए, सैंतीस रुपये। अगर सैंतीस रुपये पर शेयर मतलब तीनों साल के मिला, वो सॉरी एक साल में तीनों बार जिसने दिया है तो सैंतीस टोटल बनता है। तो सैंतीस रुपये इंटू आठ सौ हो जाते हैं उनतीस हज़ार छः सौ टैक्स फ्री आपको इसने डिविडेंड दिया है, जो आप अपने खाते में चाहे री इन्वेस्ट करिए, चाहे फिर से कोई स्टॉक्स खरीदिए, चाहे इसी के खरीदिए, या फिर आप उसको कुछ भी खर्च करिए है वो उसमें आपको टैक्स भी नहीं देना है। मैं कभी और बताऊंगा कितनी लिमिट तक टैक्स पे करना होता है या कितनी लिमिट तक फ्री होता है। तो फ्रेंड्स चलिए हम आगे बढ़ते हैं, infosys के बारे में बात करते हैं। देखिए एक्सेलेंट क्वालिटी की कंपनी है, सेल्स ग्रोथ है ten point six seven percent की, E B I T growth है ten point zero nine percent की, और एक्सेलेंट क्वालिटी की। अब देखिए यहाँ पे जो वैल्यूएशन दिखा रहा है यहाँ पे एक्सपेंसिव है, लेकिन एक्सपेंसिव मैं तो कह रहा हूँ एक्सपेंसिव, लेकिन आपको लो पे बमुश्किल ही मिल सकता है। अगर मिल जाए तो अच्छी बात है। अगर लो बनाया था इसने पाँच सौ इक्यावन रुपये का, तो अगर लो पे जिसने बाइंग की तो अच्छी बात है। ऐसे दिग्गज कंपनियां अगर आपको नीचे मिलती हैं तो ज़रूर ख़रीदना चाहिए। और बाकी ये सब तो एक इन्फॉर्मेशन है, ऐसे दिग्गज कंपनियों में ये गणित विज्ञान सब फेल हो जाते हैं।
पी रेशियो है 21.59 का और आर ओ सी है 45.20% का, आर ओ ई है 25.39 का, 39% का। और हम रिटर्न यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए वो तो रिटर्न था हमने जो बोनस वाले बताए, 10 साल में इसने तीन सौ उनतालीस परसेंट की रिटर्न, 5 सालों में 82.28% की रिटर्न है और फोर चार सालों में इसने 38.94% की रिटर्न है। इस प्रकार से 3 सालों में 25% और 2 सालों में 47% के करीब और एक साल में 33% के आसपास, जो कि ज़बरदस्त है। ईयर टिल डेट में 14% मतलब साढ़े चौदह परसेंट के करीब रिटर्न है, बहुत अच्छी बात है। 6 मंथ में 1.13% के रिटर्न हैं और 3 मंथ्स में 13.54% के रिटर्न है और 1 मंथ में 1.78% के रिटर्न है, 1 वीक में 2.70% के रिटर्न और 1 डे में 1.51% के रिटर्न है। तो एक सालों में भी ज़बरदस्त रिटर्न दिए हैं इस कंपनी ने। और देखिए चलिए हम बढ़ते हैं आगे। और ये देखिए सितंबर 18 में जो 20,609 करोड़ रुपए की नेट सेल्स थी वहाँ पे हो गई 21,400 दिसंबर 18 में के क्वार्टर में, तो 3.84% की अपसाइड है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 7.43% की थोड़ी सी नेगेटिव डाउन साइड है और कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट यहाँ पे 12.19 की नेगेटिव में है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 2.82% के नेगेटिव में है। और जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है 12.82% की है और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की 38 स्कीम्स ने इसमें पैसे लगा रखे हैं। एफ I Is ग्यारह सौ छिहत्तर एफ I Is ने पैसे लगा रखे हैं, 34.46 इनकी ज़बरदस्त होल्डिंग है। और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है life insurance corporation of India. तो जो जहाँ देखिए आप आपके पैसे का यहाँ सदुपयोग कर रही हैं ये एल आई सी वगैरह, तो अच्छी बात है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं 9.51% का, ये भी एक ज़बरदस्त कह सकते हैं, लेकिन खुदरा ग्राहक जो है हम और आप जैसे, ठीक है। और, और बाकी हमने अभी डिविडेंड तो दिखाई दिया है। आईटी सॉफ्टवेयर की कंपनी है infosys, सब लोग परिचित हैं जो शेयर मार्केट में थोड़ी सी भी जानकारी रखते हैं। प्राइवेट हाउस है, 1981 से काम कर रही है और अपनी इंडस्ट्री में सेकंड है ये। तो फ्रेंड्स अब मैं हम बात जो कर रहे थे कि अब मैंने बोनस की ताकत भी बताई और डिविडेंड की भी ताकत बताई और जो रिटर्न मिलते हैं उसकी अलग सा। तो जो ये ऐसी कंपनियां हैं इसमें आंख मूंद के लेना चाहिए। या आपका रिटायरमेंट की प्लानिंग हो, आपके बेटे की शादी हो, आपका 15-20 साल, 25 साल, 30 साल, अगर आपके पास इतना समय है तो ज़बरदस्त। अगर आपकी एज ज़्यादा भी है तो भी इसमें रिस्क फ्री कंपनियां हैं, मतलब इसमें सेंसेक्स पे कितनी भी मार पड़ जाए ये कंपनियां बहुत पीछे नहीं आने वाली हैं, ये आएंगी भी तो बाउंस बैक तुरंत कर जाएंगी। तो ज़बरदस्त कंपनियां हैं, आंख मूंद के पैसा लगाइए। और फ्रेंड्स मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.